जब भी हम ट्रेडिंग या इन्वेस्टमेंट की बात करते हैं तो हम या तो खरीदारी के बारे में सोचते हैं कि कोई स्टॉक्स अगर अपने बॉटम पर मिलेगा तो हम खरीद लेते हैं, या कोई इंडेक्स अगर अपने बॉटम पर है तो उसका कोई ईटीएफ हम खरीद लेते हैं ताकि आने वाले दिनों में अच्छा प्रॉफिट हमको मिल जाए। बट हमने देखा इस मार्केट में कि बाजार में उतार चढ़ाव चलते रहते हैं, बाजार अपने एक टॉप जाता है और टॉप से वापस गिर भी जाता है और हमको दिखाई भी देता है क्लियरली। तो क्या ऐसे फॉल को भी हम पकड़ा जा सकता है, ऐसे फॉल में भी हम इन्वेस्ट कर सकते हैं? बहुत सारे लोगों को पता है कि ऐसे में हम ट्रेड्स कर सकते हैं, बट उसके क्या-क्या तरीके हैं तो वो आज के इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ। हेलो एवरीवन, मेरा नाम है Satish Kumar और आज आपके लिए ऐसे टॉपिक को लेकर आया हूं जो आपकी रियल लाइफ को से कनेक्ट करेगा। कैसे कि जब भी आपने बहुत सारी रील सुनी होगी कि चाहे stockmarket हो या लाइफ हो, जाए जाना तो सबको ऊपर ही, ऐसे ही कुछ कहावत है, कहा जाता है। बट लाइफ हो या मार्केट हो, हर कहीं पर भी करेक्शन तो आता है। करेक्शन मतलब कि जितना जितना ऊपर जाएगा वो वहीं पर थोड़ा एक डाउनफॉल भी दिखाई देगा। तो एक स्मार्ट ट्रेडर क्या करता है, उस डाउनफॉल के बेनिफिट उठाता है। तो अगर हमको कैश में खरीदारी करना है तो हम खरीदारी करके होल्ड कर सकते हैं, बट अगर हम कैश में बिकवाली के बारे में सोचते हैं तो ऐसे केस में क्या करते हैं हम कि वहां पर इंट्राडे के लिए शॉर्ट कर सकते हैं ओनली, उसको होल्ड नहीं कर सकते। अब वो फॉल आने वाला जो है वो एक्सपेक्टेड है, जरूरी नहीं कि वो आज ही होगा, एक्सपेक्टेड है एक दिन, दो दिन, चार दिन में आएगा। तो ऐसे केस में क्या हम डेली बेसिस पर तो, अ, उसको शॉर्ट कर नहीं सकते, या ऐसा तो नहीं कि कई बार वो मान के चलिए कल पाँच परसेंट गैप डाउन से ओपन हुआ, तो ऐसे मूव को कैसे पकड़े? तो इसके लिए हमको सिंपल क्या करना पड़ेगा, फ्यूचर में शॉर्ट करना पड़ेगा और वहां पर उसको शॉर्ट करने के बाद हम उसको होल्ड भी कर सकते हैं। कब तक? उसके कॉन्ट्रैक्ट तक। कॉन्ट्रैक्ट कब होगा? मंथ का लास्ट थर्सडे उसका कॉन्ट्रैक्ट होगा। इसी बीच एक और सवाल, क्या फ्यूचर में टाइम डिके होता है? तो ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि फ्यूचर में टाइम डिके होता है या नहीं होता है, और इसका जवाब जानने के लिए नेक्स्ट वीडियो का इंतजार भी करिएगा। फिलहाल अभी ये वाला वीडियो एंड तक जरूर देखिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा, ठीक है। तो जब भी कोई स्टॉक्स हमको दिखता है कि हाँ ये अपने टॉप पर है और हमको यहाँ पर बेचकर होल्ड करना है, तो इसमें हमारे कितने रिस्क है, कितना पैसा लगने वाला है और किस तरीके से हम यहाँ पर मुनाफा बना सकते हैं, वो सारी बातें हम इस वीडियो में करने वाले हैं। किस बेसिस पर हम करने वाले हैं तो वो मैं आपको बता देता हूं। हम जब भी कोई स्टॉक को एनालिसिस करते हैं, हो सकता है आपके पास कोई और तरीका हो, तो सब अपने अपने तरीके से एनालिसिस करते हैं और आप कई बार डर जाते हैं। आज मैं बात करने वाला हूं ओ आई टू आई की, कि जब भी स्टॉक्स अपने ओपन इंटरेस्ट के हाई पर होता है, ऐसे केसेस में मैंने प्रैक्टिकली देखा है कि कई बार वो अच्छा फॉल देता है, मोस्टली टाइम पर देता है। तो क्या ऐसे टाइम पर मुझे शॉर्ट करके होल्ड कर लेना चाहिए, ये करना चाहिए, तो मुझे वहां पर मेरा कितना रिस्क होगा और क्या उस रिस्क को मिनिमाइज किया जा सकता है, वो सारी बातों के ऊपर आज हम डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए हम ओपन करते हैं ऑप्शन चेन, और ऑप्शन चेन में मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूं।
सिंपली मैंने एक स्टॉक्स निकाला है अरविंदो फार्मा, जो कि अपने टॉप पर चल रहा है। अब कैसे पता चला? यहाँ पर देखिए ओपन इंटरेस्ट का कॉलम दिखाई दे रहा है, यहाँ पर भी ओपन इंटरेस्ट का कॉलम दिखाई दे रहा है। इस ओपन इंटरेस्ट के कॉलम में यहाँ पर आपको कलर में दिखाई दे रहा होगा कि 100 परसेंट मतलब सबसे बड़ा ओपन इंटरेस्ट कहाँ पर है और यहाँ पर सबसे बड़ा ओपन इंटरेस्ट कहाँ पर है वो भी आपको दिखाई दे रहा है। मतलब कि इस स्टॉक्स का जो टॉप है वो 1400 का टॉप है और बॉटम है वो 1300 का बॉटम है। 100 पॉइंट की रेंज है, बाजार में 100 पॉइंट का करेक्शन आने वाला है। अब या तो मैंने मान के चलिए तेरह सौ रुपये से खरीदा तो चौदह सौ पर बेच दूंगा, वापिस तेरह सौ का इंतजार होगा तो मैं खरीदूंगा, बट मुझे क्लियर दिख रहा है कि सौ रुपये नीचे जाएगा तो मैं क्या करूं। तो ऐसे केस में हम यहां पर फ्यूचर में शॉर्ट कर सकते हैं, ठीक है। अब फ्यूचर में शॉर्ट करेंगे तो यहां पर इसका जो प्रॉफिट होगा वो कितना होगा, तो सबसे पहले हम इसका लॉट साइज चेक करते हैं। अरविंदो फार्मा का लॉट साइज देखिए कितना है, 550 का लॉट साइज है, 550, मतलब एक रुपए पर 550 रुपए मिलेगा। एक रुपए ऊपर गया तो 550 मिलेगा और एक रुपए नीचे गया तो 550 जाएगा, ठीक है। और आगे बढ़ते हैं। अब यहां पर मैंने क्या कर दिया, इस ओपन इंटरेस्ट के बेसिस पे मैंने इसको चौदह सौ रुपए से क्या कर दिया, शॉर्ट कर दिया। बाजार में मेरा टारगेट है कितना, हंड्रेड, हंड्रेड रुपीज का, ठीक है। अगर ये यहां पर गया हंड्रेड पॉइंट मुझे प्रॉफिट अगर देकर गया और मेरा 550 का टारगेट है, तो ऐसे केस में मुझे कितना पैसा मिलेगा, फिफ्टी फाइव थाउजेंड रुपीज मुझे मिलता है, प्रॉफिट होता है। बट ये मेरे अगेंस्ट चला गया तो ऐसे केस में क्या होगा, मान के चलिए ये अगेंस्ट चला गया, हंड्रेड पॉइंट अगेंस्ट चला गया, तो वहीं पर फिफ्टी फाइव थाउजेंड रुपीज का Loss होगा। तो क्या इतनी कैपेसिटी है आपके अंदर, कितना Loss आप ले सकते हैं? प्रॉफिट तो चलिए हर किसी की कैपेसिटी है, ले सकते हैं। और दूसरी चीज एक और बात ध्यान देने वाली, जब प्रॉफिट होता है ना तो किसी को भी, मतलब मोस्टली लोगों को बर्दाश्त नहीं होता है प्रॉफिट। थोड़ा सा प्रॉफिट हुआ झटपटाने लगता है, अरे बुक करिए बुक करिए, कहीं ऊपर ना चला जाए, ये ऐसी आदत बनी हुई है। तो प्रॉफिट हर किसी से बर्दाश्त भी नहीं होता है। तो ऐसे केस में हमको क्या करना चाहिए, पोजीशंस में थोड़ा सा इंश्योरेंस कर लेना चाहिए, थोड़ी पोजीशंस को हेज कर लेना चाहिए। अब वो हम बताएंगे कैसे हमको हेज करना है। हेज करने के लिए सिंपल क्या करना है, यहाँ पर मान के चलिए मैंने, अब वो डिपेंड करेगा, हेज करेंगे मतलब कुछ ना जो प्रॉफिट हो रहा फिफ्टी फाइव थाउजेंड का, उसमें से कुछ पैसा और हमको लगाना पड़ेगा, मतलब कम लो प्रॉफिट होगा तभी जाकर हम उस पोजीशन को हेज करते हैं, मतलब कुछ तो कॉम्प्रोमाइज करना पड़ेगा। अब अगर मैं कॉम्प्रोमाइज कर रहा हूं, कहां पर मैं कॉम्प्रोमाइज कर रहा हूं, यहां पर 1416, मतलब 18 रुपीस का प्रीमियम अगर मैं खरीद ले रहा हूं और बाजार क्या हो गया, इसके ऊपर चला गया, तो मुझे कितना Loss होगा, 60 रुपीस का Loss होगा, ठीक है। मैं अगर मान के चलिए 1420 का कॉल ऑप्शन खरीद ले रहा हूं और बाजार में मुझे रिस्क कितना है, 20 रुपीस का, ग्यारह हजार रुपए का फिर भी रिस्क रहने वाला है। और अगर मैं 1400 का कॉल ऑप्शन खरीद लेता हूं तो मुझे अब रिस्क कितना है वो भी मैं बात करने वाला हूं। बाजार मैंने 14 रुपीस का कॉल ऑप्शन खरीदा और बाजार कहां चला गया, 100 पॉइंट नीचे चला गया, तो कितना मिलने वाला है, फिफ्टी फाइव थाउजेंड रुपीस का प्रॉफिट होने वाला है। एक end of the day expiry पर ये वाली प्रीमियम क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। तो मुझे चालीस रुपए का नुकसान, मतलब बाईस हजार का नुकसान भी, टोटल मुझे फिर भी कितना मिल रहा है, थर्टी थ्री थाउजेंड रुपीज का प्रॉफिट हो रहा है। अगर एक्सपायरी के पहले ही मुझे टारगेट मिल जाएगा तो मुझे यहां पर ये प्रीमियम ना ना करते नहीं, मान के चलिए ये दो चार दिनों में ही ये टारगेट अगर मिल जाता है तो वहां पर इसका डेल्टा देखिए, इसका डेल्टा कितना है, डेल्टा वाला कॉलम ये रहा, इसका डेल्टा है 0.38, मतलब कि एक रुपए पे 40 पैसा गिरेगा। और अगर 100 रुपए गिरा तो कितना जाएगा, 100 रुपए गिरा तो कितना जाएगा, 100 रुपए पे 40 रुपए चला जाएगा, मतलब कि प्रीमियम क्या हो जाएगी, जीरो। बट अगर मान के चलिए पहले ही चला गया, पहले ही, तो ऐसे केसेस में हमको यहाँ पर टाइम वैल्यू का जो बेनिफिट है वो मिल जाएगा, ठीक है। तो कहीं ना कहीं हमारा प्रॉफिट थोड़ा सा लॉस, प्रॉफिट और बढ़ जाएगा, ठीक है। बट अगर यहाँ पर एक और चीज दिखाई दे रही है, एक येलो बॉक्स, मतलब हमको बॉटम कहां पर क्रिएट होता हुआ दिखाई दे रहा है, 1360। अगर ये दो चार दिन के अंदर आपको टारगेट मिल जाता है तो ऐसे केस में यहां पर प्रॉफिट कितना हो रहा है आपको, चालीस रुपए का। चालीस इंटू फाइव फिफ्टी कितना होगा कैलकुलेट करिए। फाइव फिफ्टी अगर हम कैलकुलेट करेंगे तो ट्वेंटी टू थाउजेंड का प्रॉफिट हो रहा है आपको, ठीक है। और वहीं पर अगर ये बाजार यहां से गिरेगा तो कितना और अरबिंदो फार्मा कितना नीचे जा रहा है, चालीस रुपए नीचे जा रहा है। तो मतलब फोर्टी इंटू फोर करिए तो कितना होगा, फोर्टी पैसे से इसको मल्टीप्लाई कर दीजिए तो उसका डेल्टा आएगा सोलह रुपए। मतलब ये प्रीमियम जो होगी वो कितनी बची रहेगी, ट्वेंटी फोर रुपीज। और माइनस कर दीजिए चार रुपए टाइम वैल्यू खा गया, फिर भी आपको लॉस कितना हो गया, बीस रुपए का लॉस हो रहा है। चालीस रुपए का प्रॉफिट है और बीस रुपए का लॉस, मतलब फिर भी ओवरऑल अगर मैं देखूं तो बीस रुपए आपको मिल रहा है, बीस रुपए मिल रहा है, it means कि ग्यारह हजार रुपए का प्रॉफिट आपको हो रहा है। तो मैंने यहां पर क्या किया, मैंने यहां पर क्या किया, ग्यारह हजार रुपए रिस्क ग्यारह हजार रुपए का रिस्क लिया ताकि बाजार अगर मेरे अगेंस्ट भी जाएगा तो भी मैं सेफ रहूंगा, ठीक है। ये हो गए हमारे लिए पॉजिटिव बातें कि हाँ अगर वो हमारे फेवर में रहा तब की बातें। बट अगर बाजार हमारे अगेंस्ट चला गया, अगेंस्ट कैसे, मान के चलिए बाजार यहां से चला गया फिफ्टीन हंड्रेड, पंद्रह सौ रुपए, तो यही वाला प्रीमियम कितना हो जाएगा मेरा, ये वाला प्रीमियम कितना हो जाएगा, सौ रुपए। चालीस से तो मैंने खरीदा हुआ है इसको, मतलब कि मुझे यहां पर कितना आ, क्या बोलते हैं, प्रॉफिट होगा साठ रुपए का, और फ्यूचर में लॉस कितना हो रहा है मेरा, हंड्रेड रुपीज का। तो ओवरऑल मुझे चालीस रुपए का लॉस हो रहा है। चालीस रुपए का लॉस हो रहा है मतलब कि कितना हो रहा है, चालीस रुपए का लॉस हो रहा है, इट मीन्स कि बाईस हजार रुपए का लॉस मुझे होगा। अब एक बात बताइए, क्या ये स्टॉक पंद्रह सौ रुपए आता हुआ दिखाई दे रहा है? और अगर आप दिखाई दे रहा है, अगर दिखाई दे रहा है तो क्या हम पंद्रह सौ रुपए का इंतजार करेंगे? और अगर आपको दिखाई नहीं दे रहा है तो आपको ये वाले ऐसे ट्रेड करना ही नहीं, क्योंकि आपके पास परफेक्ट वैल्यू नहीं है, आपके पास वो परफेक्ट एनालिसिस ही नहीं है, क्योंकि हम धूल में लट नहीं मार सकते। हमको डेटा पता होना चाहिए कि हाँ ये बाजार पंद्रह सौ रुपये जा सकता है, नहीं जा सकता है। हमको कोई भी ऐसा कोई भी आ, ऐसा नंबर्स नहीं दिखाई दे रहे कि ये स्टॉक्स 1420 मैक्सिमम, इससे ऊपर कहीं जाएगा ही नहीं। ये नंबर भी मैंने एक्स्ट्रा ही बोला हुआ है, मतलब इससे ऊपर कहीं भी बाजार जाता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है। और अगर ऐसी कुछ चीजें तो आपको फिर फ्यूचर में करने का हक नहीं, आप सिंपली कैश में काम करिए, ठीक है। तो इस तरीके से हमने क्या किया, हम अगर बाजार हमारे अगेंस्ट चला गया हंड्रेड पॉइंट तब भी बाईस हजार के लॉस में। अगर यहीं पर ये वाला प्रीमियम मैं नहीं लेता फोर्टी रुपीज वाला तो मुझे कितना लॉस होता, फिफ्टी फाइव थाउजेंड रुपीज का। तो मैंने वो Loss को कवर किया, थर्टी थ्री थाउजेंड का Loss मैंने वहां से कवर कर लिया। तो ये सारी बातों को हमको क्या करना, लेकर चलना है और इस बेसिस पर हम क्या कर सकते हैं, फ्यूचर्स में ट्रेड कर सकते हैं। साथ ही साथ मैंने और भी बहुत सारे वीडियोस आप लोगों के लिए बनाए हैं। इसी के लिए एक और चीज मैंने बताया हुआ है कि अगर हम शॉर्ट कर रहे हैं, फ्यूचर में शॉर्ट कर रहे हैं, तो वहीं पर हम पुट ऑप्शंस क्या कर सकते हैं, राइट कर सकते हैं। पुट ऑप्शन क्या कर सकते हैं, राइट कर सकते हैं, ठीक है। फ्यूचर में भी बेचा और ऑप्शन में भी हमने क्या कर दिया, बेच दिया, तो वहां पर भी पैसा बनेगा। अगर हमने बॉटम से खरीदारी की है तो वहीं कॉल ऑप्शन हमने राइट कर दिया, तो वहां पर भी पैसा बनेगा और सॉलिड पैसा बनेगा, कंफर्म बनेगा। और इसके वीडियो के लिए मैंने आपको नेक्स्ट वीडियो का इंतजार करना पड़ेगा, उस वीडियो में मैं डिटेल में सारी चीजें आप लोगों के लिए बनाकर भेजूंगा। अब मुद्दा यह आता है कि इस ट्रेड को कर कौन सकता है, पैसा कितना लगने वाला है। तो पैसों की अगर मैं बात करूंगा तो फ्यूचर में कितना लगेगा, अराउंड 1.5 लाख एक स्टैंडर्ड होता है, इतना फ्यूचर में आपको इन्वेस्टमेंट रिक्वायर्ड है। इस अमाउंट के बेस पर हम ये फ्यूचर के ट्रेड को इसके एक्सपायरी तक होल्ड कर सकते हैं। साथ ही साथ ऑप्शन में हमको यहां पर कितना लगेगा, 40 इंटू फाइव फिफ्टी कर दीजिए, 550 कर दीजिए, कितना हो रहा है ये कैलकुलेशन आपको करके मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। तो अराउंड हमको 170 180 का टोटल इन्वेस्टमेंट लग रहा है और उस बेसिस पर हम ये मान के चलिए कि 15 टू 30 परसेंट तक का रिटर्न आराम से बना सकते हैं। ये रिटर्न एक दिन, दो दिन, एक हफ्ते, दो हफ्ते या एक महीने के बीच में हमको मिलता हुआ दिखाई देगा। मोस्टली अगर मैं मेरा एक्सपीरियंस शेयर करूं तो एक हफ्ते के अंदर ये पैसा आपको ईजीली मिल जाएगा, इसमें आपको ज़्यादा मेहनत करने की जरूरत नहीं और मिलता और सुपर रिटर्न मिलेगा, सुपर। साथ ही साथ अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आप यूट्यूब पर सर्च करना है Satish Kumar ltp, तो वहां पर चैनल आपको दिखाई देगा। बहुत सारे वीडियो मैंने आप लोगों के लिए बनाए हैं और बहुत सारे कम्युनिटी मेंबर्स भी हैं। अगर आप मेरा ये वीडियो देख रहे हैं तो आप लोगों के लिए ये वीडियो बहुत सारे हैं, ये बहुत काम आने वाले वीडियो है। ये वाला वीडियो बहुत देखिएगा, बहुत काम का है। ये वाला वीडियो अगर देख लिए तो समझ जाइएगा कि आप बहुत सारी चीज़ साइकोलॉजी आपकी सुधर जाएगी। और ट्रेडिंग करते हैं तो ये वाला वीडियो देख लीजिए। तो ऐसे बहुत सारे वीडियो मैंने आप लोगों के लिए बनाए हैं। तो उम्मीद करता हूं ये सारी इंफॉर्मेशन, सारी चीज़ें आपको पसंद आई होगी। ऐसे ही वीडियो के लिए आप मुझे कमेंट्स में बताइए कि किस टॉपिक पर आपको वीडियो चाहिए, मैं उस वही टॉपिक पर रेडी करके आपके लिए वीडियो लेकर आऊंगा। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही, फिर मिला जाएगा नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। और अपने वैल्यूएबल कमेंट शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thank you so much.